राधे राधे दोस्तों, sanskritivlog में आप सभी का स्वागत है। तो सबसे पहले तो आप सभी को vaman ekadashi की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि आज यानी कि 17 अगस्त सितंबर को एका, vaman ekadashi है, जिसे हम परिवर्तिनी एकादशी भी कहते हैं। तो मैं उसकी कथा पढ़ने जा रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सभी को भी इस कथा का श्रवण पान कराया जाए। चतुर्मास का दूसरा महीना आरंभ हो चुका है। पौराणिक कथा के अनुसार चतुर्मास की शुरुआत होते ही भगवान विष्णु पाताल लोक में विश्राम के लिए चले जाते हैं। इन दिनों वे पाताल में ही विश्राम कर रहे होते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि ये समय भाद्रपद मास चल रहा है, तो अभी भगवान विष्णु विश्राम के लिए गए हुए हैं और देवउठनी एकादशी के समय जो हमारा जो भगवान विष्णु का है उनका जो विश्राम काल है वो समाप्त होगा। तो चतुर्मास में भगवान विष्णु के सो जाने के कारण इन दिनों कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है। इस विश्राम के दौरान जब पाताल लोक में भगवान विष्णु करवट बदलते हैं तो उसे परिवर्तिनी एकादशी कहते हैं। हिंदू धर्म में ekadashi का बड़ा ही महत्व है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तिथि को परिवर्तिनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। मान्यता है कि इस दिन भगवान की स्तुति करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है। परिवर्तिनी एकादशी का महत्व। परिवर्तिनी एकादशी को पार्श्व एकादशी या पद्म एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन व्रत करने से जीवन में आने वाली सभी बाधाओं को दूर करने में भगवान विष्णु हमारी सहायता करते हैं। भगवान विष्णु के साथ साथ इस दिन माता लक्ष्मी जी की भी पूजा अर्चना की जाती है। ekadashi का व्रत एक दिन पहले सूर्यास्त से शुरू होकर ekadashi के अगले दिन सूर्योदय के बाद तक रखा जाता है। पारण का व्रत पूरी तरीके से करने पर हमें उसका फल मिलता है। इस दिन भगवान विष्णु के वामन अवतार की पूजा की जाती है। इसके व्रत का महत्व वाजपेयी यज्ञ के समान माना जाता है। इतना ही नहीं, इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा करने से धन की कमी दूर हो जाती है। परिवर्तिनी एकादशी की कथा इस प्रकार है। हिंदू पंचांग में ekadashi के व्रत का काफी महत्व है। महाभारत में श्री कृष्ण ने अर्जुन को ekadashi के व्रत के महात्म्य के बारे में बताते हुए व्रत की कथा सुनाई थी और साथ ही ekadashi का व्रत रखने को भी कहा था। कथा के अनुसार त्रेता युग में बलि नाम का असुर था। असुर होने के बावजूद वे काफी धर्म कर्म में लीन रहता था और लोगों की काफी मदद और सेवा किया करता था।
इस तरह वह अपने तप और भक्ति भाव से बलि देवराज इंद्र के बराबर आ गया था, जिसे देखकर देवराज इंद्र और अन्य देवता भी घबरा गए। उन्हें लगने लगा कि बलि कहीं स्वर्ग का राजा ना बन जाए। ऐसा होने से रोकने के लिए इंद्र ने भगवान विष्णु की शरण ली और अपनी चिंता उनके सम्मुख रख दी। इतना ही नहीं, इंद्र ने भगवान विष्णु से रक्षा की प्रार्थना भी की। इंद्र की इस समस्या के समाधान के लिए भगवान विष्णु ने वामन रूप धारण किया और राजा बलि के सम्मुख प्रकट हो गए। वामन रूप में भगवान विष्णु ने विराट रूप धारण कर एक पाव से पृथ्वी, दूसरे पाव से स्वर्ग और तीसरे पाव से ब्रह्मलोक को नाप लिया। अब भगवान विष्णु ने तीसरे पांव के लिए कुछ बचा ही नहीं, तब राजा बलि ने तीसरा पैर अपने सर पे रखने के लिए आगे कर, कर दिया। भगवान वामन ने तीसरा पैर उनके सर पर रख दिया। भगवान राजा बलि की इस भावना से बेहद प्रसन्न हुए और उन्हें पाताल लोक का राजा बना दिया। इस प्रकार से भगवान विष्णु के वामन अवतार का उद्देश्य पूर्ण हुआ और देवताओं को बलि के भय और आतंक से मुक्ति मिली। श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा कि जो लोग परिवर्तनी एकादशी का व्रत रखते हैं और भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, उनको समस्त पापों से मुक्ति मिलती है। बोलिए श्री विष्णु भगवान की जय। वामन अवतार रूपी श्री कृष्ण भगवान की जय। धन्यवाद।